नमस्कार फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है और हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कन्या लग्न और कन्या राशि के लिए जून 2019 का महीना कैसा रहेगा। फ्रेंड, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में जो बेल आइकन है उसको भी दबाएं, जिससे आपको हमारी जो भी वीडियो अपलोड होगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सकेगा और आपको यहाँ पे मंथली प्रेडिक्शन है वो आपको यहाँ पर अच्छे से यहाँ मिल सकेगी। सबसे पहले आपको यहाँ मंथली प्रेडिक्शन मिल सकेगी। तो हम आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं जो गोचर में जो परिवर्तन हो रहा है कुछ, उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले अगर बात करें सूर्य की, तो सूर्य 15 मई से 15 जून तक वृषभ में रहेंगे और उसके बाद ये मिथुन में चले जाएंगे। उसके बाद अगर बात करें मंगल की, तो मंगल 7 मई से 22 जून तक मिथुन में रहने वाले हैं। बुध 2 जून से 21 जून तक मिथुन में रहने वाले हैं और शुक्र जो है, शुक्र 4 जून से 4 जून से 29 जून वृषभ में रहेंगे। तो ये लगभग पूरे महीने ही वृषभ में रहने वाले हैं। इसके अलावा गुरु की बात करें तो गुरु वृश्चिक में वक्री रहेंगे, गुरु वृश्चिक में वक्री रहेंगे, यानी आपके थर्ड हाउस में गुरु रहेंगे पूरे जून के दौरान। इसके अलावा शनि की बात करें तो शनि धनु में वक्री अवस्था में रहेंगे, फिर शनि बाद में 18 सितंबर के बाद से मार्गी हो रहे हैं। राहु मिथुन में रहेंगे और केतु धनु में रहेंगे। तो राहु और केतु यहाँ पर अपनी उच्च राशियों में स्थित हैं। अब बात कर लेते हैं आपके जो कॉम्बिनेशन यहाँ पर बन रहा है। सबसे पहले तो आपका देखिए फर्स्ट लॉर्ड, आपका फर्स्ट लॉर्ड बनता है बुध, और फर्स्ट लॉर्ड आपका आ रहा है जून के दौरान आपके टेंथ हाउस में। तो जब भी फर्स्ट लॉर्ड जब टेंथ में चला जाता है गोचर से तो उसका क्या इफेक्ट रहता है, जबकि यहाँ पर मंगल और राहु ऑलरेडी यहाँ पर विराजित हैं। तो एक फर्स्ट का लॉर्ड है, मतलब फर्स्ट हाउस क्या है, फर्स्ट हाउस में हम खुद हमारा जो फिजिकल अपीयरेंस है वो आता है, हमारा कॉन्फिडेंस, हमारी थिंकिंग, ये सारी चीज़ें आती हैं। हमारा जो शरीर है वो फर्स्ट हाउस में है, हमारा जो व्यक्तित्व है, हमारी जो पर्सनैलिटी है वो फर्स्ट हाउस में है, और फर्स्ट हाउस बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और टेंथ हाउस हमारे जो हमारे वर्क, जो हम काम करते हैं, जो हम जॉब करते हैं उसका है। तो एक जो हम मेहनत करते हैं अपने काम में, किसी भी हम अपने काम में जब मेहनत करते हैं तो वो हम टेंथ हाउस से देख सकते हैं। इसके अलावा जब फर्स्ट का लॉर्ड टेंथ में चला जाता है तो ये आपको बहुत अच्छा फ़ायदा करेगा यहाँ पर, और फिर भी ये अपनी खुद की राशि में है तो और भी बहुत ही बेस्ट रहेगा।
यहाँ पर जो बुध हैं वो आपका एक तो कॉन्फिडेंस बढ़ा हुआ रहेगा आपका और आप अपने काम को बहुत ही अच्छे से कर पाएंगे। दूसरा यहाँ पर राहु और मंगल भी हैं, तो जो ये युति बन रही है तीनों की यहाँ पर, ये काफ़ी अच्छी है। मंगल यहाँ पर बहुत ही एनर्जी दे रहे हैं और राहु खुद यहाँ पर है, तो ये बहुत ही बेस्ट प्लेसमेंट है। आप बहुत सारा हार्ड वर्क करेंगे इस दौरान और बिल्कुल आपको उसका पॉजिटिव रिजल्ट भी मिलेगा। आपको नेम फेम मिल सकता है इसकी वजह से कि टेंथ हाउस जो है वो आपको आपके कार्य से, आपके कार्य से आपको फेम दिलाता है। जिस जिस क्षेत्र में आप होंगे उस क्षेत्र में, जिस जॉब में आप होंगे उसमें एक आप बड़ा मुकाम हासिल कर सकेंगे इस दौरान। इसके अलावा अगर बात करें तो आपका टेंथ लॉर्ड बुद्धि बनता है। टेंथ लॉर्ड आपका है बुध और टेंथ लॉर्ड टेंथ हाउस में ही आ रहा है, तो ये भी कॉम्बिनेशन जो है यहाँ पर जो प्लेसमेंट बन रहा है वो बहुत ही आपके लिए बेस्ट रहेगा। सबसे बेस्ट प्लेसमेंट जो है वो यही है। तो आप कोई भी जो काम कर रहे हैं विशेष रूप से आप कम्युनिकेशन से जुड़े हुए होंगे, तो कम्युनिकेशन से जुड़े हुए हैं तो आपके लिए बहुत ही बेस्ट है ये और इससे उत्तम कोई प्लेसमेंट हो नहीं सकता आपके लिए विशेष रूप से। उसके बाद हम बात करें तो आपका जो सेकंड लॉर्ड है, सेकंड लॉर्ड आपका नाइन्थ हाउस में है। तो सेकंड लॉर्ड जो आपके बनते हैं वो बनते हैं शुक्र। शुक्र यहाँ पर आपके सेकंड लॉर्ड बनते हैं और आपका जो सेकंड हाउस है उसको हम किस तरह से देखते हैं, वो हमारी स्पीच का है। सेकंड हाउस से हम अपना जमा धन देख सकते हैं, हमारे जो एक हमें जो ऐतिहासिक नॉलेज होता है किसी चीज़ का वो देख सकते हैं। और सेकंड हाउस का संबंध विशेष रूप से पैसे से और सेकंड लॉर्ड का जब नाइन्थ में चले जाना तो नाइन्थ में जाना, एक तो नाइन्थ जो हाउस है वो है हायर लर्निंग का है, इसके अलावा धर्म का है। तो कहीं ना कहीं आप कुछ ऐसा करेंगे या तो जो आप हायर स्टडी में कुछ एडमिशन लेंगे या कुछ उससे आप कुछ पैसा अर्जित करेंगे, आपको स्कॉलरशिप वगैरह मिल सकती है। इसके अलावा यहाँ पर आप कोई धार्मिक कार्य भी करेंगे, धार्मिक कार्य के द्वारा पैसा अर्जित करना ये भी यहाँ पर दिखाता है। और ये प्लेसमेंट बहुत अच्छा बन रहा है, शुक्र और सूर्य दोनों साथ यहाँ पर हैं। इसके अलावा बात करें तो आपका नाइन्थ लॉर्ड आपका नाइन्थ में ही है, तो ये जो दोनों कॉम्बिनेशन बन रहे थे पहले वाला और ये ये दोनों बहुत ही अच्छे यहाँ पर आपके लिए बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो आपको ये काफ़ी अच्छा करेगा। विलासिता का कारक है शुक्र ग्रह और ये आपको धर्म से जोड़ेगा यहाँ पर, क्योंकि ये धर्म का हाउस है और आपको हायर एजुकेशन की तरफ भी ये ले जाएगा। यहाँ से सूर्य यहाँ पर आया हुआ है और आपको जो नाइन्थ हाउस के जितने भी नाइन्थ हाउस के जितने भी जो अच्छे काम हैं जो उनमें बहुत फ़ायदा होगा और सेकंड हाउस के रिजल्ट भी आपको बहुत ही पॉजिटिव इस दौरान मिलेंगे। उसके बाद बात करें आपका थर्ड लॉर्ड। थर्ड लॉर्ड आपका देखिए टेंथ में चला गया है, तो आप वैसे तो आप कम्युनिकेशन से जुड़े हुए हैं ही। दूसरा आपका थर्ड का लॉर्ड थर्ड हाउस कम्युनिकेशन का है और ये काम हाउस भी है। इसका लॉर्ड जब टेंथ में चला जाता है तो कम्युनिकेशन, आप ये समझ लीजिए कम्युनिकेशन यहाँ से ट्रांसफ़र होके टेंथ में आ गए हैं। तो कम्युनिकेशन के थ्रू आपका कम्युनिकेशन जो है वो बहुत ही बेस्ट रहेगा। इस दौरान आप बहुत अच्छे से लोगों को कम्युनिकेट कर पाएंगे, आप अपने जो कम्युनिकेशन वर्क है उसमें बहुत अच्छा कर पाएंगे और बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट भी आपको उसमें मिलेंगे। जो लोग मीडिया से जुड़े हैं, जो कन्या लगन के जो लोग मीडिया से जुड़े हैं, उनके लिए बहुत ही बेस्ट प्लेसमेंट इस जून महीने के दौरान बनते हुए दिख रहे हैं और आपको आर्थिक लाभ भी काफ़ी होगा, नेम फेम भी अच्छा यहाँ पर मिलेगा। इसके बाद देखें आपका एट्थ लॉर्ड, आपका एट्थ लॉर्ड बनता है मंगल और एट्थ लॉर्ड आपका टेंथ में चला गया। तो एट्थ लॉर्ड है, थोड़ा अप डाउन का है ये, आपकी जो जॉब है उसमें कुछ हो सकता है कि थोड़े से आपको जो ऑब्स्टेकल्स हैं उनका सामना करना पड़ सकता है। बाकी ओवरऑल जो चीज़ें यहाँ पर बिल्कुल क्लियर हैं और आपको पॉजिटिव ही रिजल्ट मिलेंगे, बट थोड़ा बहुत हो सकता है कि आपको कहीं ना कहीं कुछ दिक्कतें हों, कुछ आपके कार्य में व्यवधान आए या कुछ कुछ भी रीजन की वजह से जो है वो व्यवधान आ सकता है। तो अगले कॉम्बिनेशन की बात करते हैं। अगला कॉम्बिनेशन आपके बन रहा है आपका फोर्थ लॉर्ड। आपका फोर्थ लॉर्ड देखिए, फोर्थ लॉर्ड है आपका गुरु और गुरु चल रहा है थर्ड हाउस में। तो गुरु जब थर्ड हाउस में आते हैं तो ये आपको काफ़ी अच्छा करते हैं गुरु थर्ड हाउस में, और ये एक पॉजिटिव एनर्जी है, एक स्वयं एक पॉजिटिव एनर्जी के रूप में है और ये थर्ड हाउस की चीज़ों में एक पॉजिटिविटी देते हैं आपको। तो यहाँ पर जब आपको जो संबंध बन रहा है, एक तो आपका थर्ड लॉर्ड यहाँ से चला गया टेंथ में, दूसरा यहाँ पर आ गए गुरु, तो ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा बन गया है क्योंकि आपकी जो थर्ड हाउस की यहाँ पर जो पॉजिटिविटी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है यहाँ गुरु आने से। और गुरु जहाँ पर भी दृष्टि डालते हैं, जैसे यहाँ से जो गुरु की दृष्टि रहेगी वो आपके नवम भाव पर भी रहेगी।
तो आपको धर्म से जोड़ेगा और धर्म से जुड़े हुए काम आप वैसे भी करेंगे और उनसे पैसा भी अर्जित करेंगे, क्योंकि आपके नाइन्थ का जो संबंध है वो फिलहाल सेकंड हाउस से भी बन रहा है यहाँ पर, और आपके थर्ड हाउस का संबंध यहाँ पर जो है फोर्थ से बन रहा है। तो आपकी हैप्पीनेस, फोर्थ हाउस है हमारा हैप्पीनेस और हमारी खुशी। इसके अलावा जो आपको कोई भी भूमि का या कोई वाहन का जो योग बनता है वो भी हम फोर्थ हाउस से जोड़ के देखते हैं। तो फोर्थ हाउस लॉर्ड आपका थर्ड में चला गया। अब थर्ड की चीज़ों को यहाँ पर पॉजिटिव कर दिया इसने, और नाइन्थ की चीज़ों को भी, नाइन्थ हाउस की चीज़ों को भी काफ़ी पॉजिटिव यहाँ पर इन्होंने करके रखा है गुरु ने। उसके बाद अगर बात करें तो यहाँ पर ये सप्तम हाउस में अपनी खुद की राशि को भी यहाँ पर दृष्टि डाले, तो ये भी बहुत ही बेस्ट आपकी जो मैरिज लाइफ में यहाँ पर इनकी गुरु की दृष्टि ये काफ़ी अच्छी पॉजिटिव रहेगी, आपकी अच्छी बनेगी अपने जो पार्टनर है उससे, और बहुत ही अच्छा जाने वाला है आपके लिए ये महीना ओवरऑल। इसके अलावा देखें तो आपका सेवन्थ लॉर्ड, आपका सेवन्थ लॉर्ड भी गुरु बनता है और सेवन्थ लॉर्ड चला गया थर्ड हाउस में, तो कुछ आप अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ कुछ अच्छा कम्युनिकेशन फील करेंगे। बहुत ही आपका जो संप्रेषण है, आपका जो कम्युनिकेशन है बहुत अच्छा रहेगा आपके जो बिजनेस पार्टनर्स हैं उनके साथ। आपका बिजनेस में काफ़ी पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी, काफ़ी आपकी जो लाभ है उसमें वृद्धि होगी यहाँ पर, और आपके जो बिजनेस पार्टनर हैं वो भी यहाँ पर आपको पूरा सहयोग करेंगे और आप उनके साथ अच्छे रिलेशन बनाकर रखेंगे इस दौरान। इसके अलावा बात करें तो आपका जो फिफ्थ और सिक्स्थ का लॉर्ड बनता है शनि, फिफ्थ और सिक्स्थ का लॉर्ड आपका बनता है शनि, दोनों का लॉर्ड शनि बनता है और आपके ये चला गया फोर्थ हाउस में, मतलब आपका संतान का यहाँ पर जो संतान भाव है पांच नंबर, और आपकी एजुकेशन, एजुकेशन जो है इसका आपके फोर्थ में चला गया, तो कुछ ये फोर्थ से रिलेशन दे रहा है यहाँ पर, फोर्थ हाउस को फिफ्थ और सिक्स से जोड़ रहा है, तो हो सकता है किसी की आपके हेल्थ खराब हो जाए, कुछ घर के कुछ सदस्य उनकी कुछ हेल्थ संबंधी प्रॉब्लम्स हो सकती है। इसके अलावा हो सकता है कि आपकी जो संतान है उसके साथ आपके कुछ रिलेशन कुछ अच्छे नहीं रहे, थोड़ा बहुत हो सकता है आपकी जो संतान है उसकी हेल्थ खराब हो जाए, या फिर जो एक जिस तरह से यहाँ पर हम देख सकते हैं सिक्स्थ हाउस से थोड़ा सा हम शत्रुओं को देखते हैं, तो हो सकता है कि आपके घर में ही आपके शत्रु हैं जो वो आपके मिल जाएं, आपके शत्रु आपको घर में ही मिल जाएं।
कहीं बाहर नहीं। इसके अलावा ये काफ़ी हेल्थ से रिलेटेड इश्यू भी दे सकता है। काफ़ी यहाँ पर जो है सिक्स्थ का लोड बन रहा है शनि, और कुछ प्रॉब्लम्स ज़रूर ये हेल्थ से रिलेटेड ज़रूर यहाँ से दे सकता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो आपका जो बारहवें भाव का जो लॉर्ड बनता है, बारहवें भाव का लॉर्ड है नाइन्थ हाउस में, सूर्य है, और ये आपके जो बारहवां भाव है और नाइन्थ जो भाव है नौवां, उसका संबंध जोड़ रहा है यहाँ पे, उसका संबंध बना रहा है। तो ये एक थोड़ा सा मतलब यहाँ पर जो दोनों ही धर्म के भाव हैं, थोड़ा सा यहाँ पर हम बारहवें भाव में थोड़ा मोक्ष को देख लेते हैं और जीवन के सत्य को यहाँ से देखा जाता है। आदमी जो है वो जीवन के सत्य की खोज में यहाँ लग जाता है। तो यहाँ जो कॉम्बिनेशन बन रहा है उसके अकॉर्डिंग, यहाँ जो प्लेसमेंट बन रहा है फिलहाल उसके अकॉर्डिंग आप बारहवें भाव की जो चीज़ें हैं उनमें नाइन्थ हाउस की जो एनर्जी है, नाइन्थ हाउस के जो कार्य हैं उनका प्रयोग करेंगे। यहाँ पर नाइन्थ हाउस के जो जो यहाँ पर रिलीजियस थिंकिंग है आपकी, वो बारहवें भाव में लगाएंगे और बारहवें भाव की चीज़ों को आप यहाँ नाइन्थ में भी अप्लाई कर सकते हैं, दोनों पॉसिबल है। तो ये इस तरह का जो कॉम्बिनेशन बन रहा है वो काफ़ी अच्छा है वैसे तो ये। इसके अलावा आप देखिए हायर लर्निंग, नाइन्थ हाउस से हम हमारी जो उच्च शिक्षा है उसको भी देखते हैं, तो हो सकता है आपका कुछ फॉरेन से भी संबंध बनेगा, हो सकता है फॉरेन से संबंध बने हायर एजुकेशन को लेकर, हायर किसी भी जैसे कुछ धर्म का प्रचार वगैरह हो गया या कुछ इस तरह का हो गया, इन इन चीज़ों को लेकर आपका जो है फॉरेन से कुछ रिलेशन बन सकता है या आपको फॉरेन से कुछ अच्छा समाचार मिल सकता है या फिर थोड़ा लाभ यहाँ से मिल सकता है नाइन्थ हाउस से रिलेटेड। और फॉरेन का संबंध यहाँ पर आ रहा है सूर्य आने से, और शुक्र भी यहाँ पर बैठे हैं। तो इस तरह से ये ओवरऑल जो प्रेडिक्शन थी इस महीने की, वो अगर हम देखें तो आपका सेवन्थ हाउस पे कोई भी बैड इफेक्ट नहीं है। हालांकि गुरु की दृष्टि यहाँ पे काफ़ी अच्छी रहने वाली है। इसके अलावा आपके देखिए टेंथ हाउस पर शनि की दृष्टि है, टेंथ हाउस पर आपकी शनि की दृष्टि है, ये थोड़ा सा आपका जो टेंथ हाउस है उसको स्लो भी करेगी। हालांकि यहाँ मंगल हैं तो उतना स्लो नहीं हो पाएगा, यहाँ पर मंगल एनर्जी के कारक हैं और फिर राहु और बुध दोनों यहाँ बैठे हैं, आपका लगन लॉर्ड यहाँ बैठा है, तो इतना प्रभाव नहीं होगा। फिर भी थोड़ा बहुत आपको जो है महसूस हो सकता है, कुछ धीमापन महसूस होगा आपको आपकी जॉब में, और इसके अलावा और कोई भी आपको बुरा परिणाम इस महीने के दौरान नहीं मिलने वाला है। कुछ हेल्थ से रिलेटेड इश्यू और कुछ जो शत्रु हैं, जो पारिवारिक माहौल में जो शत्रु हैं, उनके अलावा आपको पैसे का काफ़ी अच्छा यहाँ पे दिख रहा है, पैसे आएंगे आपके पास। इसके अलावा कोई भी यहाँ पर बैड जो इफ़ेक्ट है वो नहीं है फ़िलहाल। तो आपके लिए जून 2019 का महीना काफ़ी अच्छा जाने वाला है। और अगर आपने ये लास्ट तक वीडियो देखा तो आप अब समझ गए होंगे आपके साथ क्या-क्या घटित हो सकता है। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें, जिससे आपको इस तरह की जो मंथली प्रेडिक्शन के वीडियो हैं वो आपको जल्द से जल्द मिल सकेंगे हमारे यहाँ पे। धन्यवाद फ्रेंड्स।